Friends, वजन कम करना एक आम समस्या है जिसके कारण जाला तर लोग परिशान रहते हैं वजन खटाने और मुटापे से चुटकारा पाने के लिए हम लोग हमेशा अलग-अलग तरीके अपनाते हैं सर्दियों में लोग अपनी टाइट और एक्सराईज में कई तरह के बतलाओ करते हैं जिससे कि किसी तरह वजन को कम किया जा सके लेकिन क्या आप जानते हैं कुछ लड़ू हैं जिनकी मदद से आप सर्दियों में तेजी से अपना वजन कम कर सकते हैं जियाँ डियर फ्रेंड्स मैं हूं डॉक्टर सीमा गुप्तार एक आयुविदिक डॉक्टर और जानते हैं आप सर्दी के दौरान घर पर कुछ प्रतार के लड्डू को तयार कर सेवन करने से अपना वजन कम कर सकते हैं तो फ्रेंड्स वीडियो को लास्तर जरूर देखे और अगर आप मेरे चैनल पढ़ना हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लीजे और ऐसे अपडेट्स पाते ही रहने के लिए तो फ्रेंड्स अकसर लोग ये सोचते हैं कि लड्डू के कारण सिर्फ वजन बढ़ता है और मटापी का खत्रा होता है जबकि क्या आप जानते हैं कि ऐसे लड्डू भी होते हैं जो आपके वजन को तेजी से कम करने में असलदार होते हैं इन लड्डू को आप घर पर असान तरीकों से और स्वस तरीके से तैयार कर सकते हैं और सज्जियों के दोरान असानी से खा सकते हैं तो नमबर वन तिल और गुड के लड़ू, तिल के लड़ू वजन कम करने के लिए बहुत फायदे मंद होते हैं और ये आपके वजन को तेजी से कम करने में भी फायदे मंद हैं, तिल में ऐसे दतु पाये चाते हैं जो आपके पूर्ण स्वास्ते को बढ़ावा देने के जिसे विशाक पदातों को बाहर निकालने, हार्मून्स को संतुलिक करने और रदे स्वास्ते को स्वस्त रखते हैं जिस लड़ू सद्रियों में आसानी से खाया जा सकता है, वैसे तो आप सभी महिलाई ये लड़ू घर में अकसर बनाती ही होंगी, एक आईए के लिए अच्छी तरह साफ कर लें, तिल को साफ करने के बाद इसे कड़ाई में अच्छी तरह से भून लें, दूसी तरह गरम पानी कर उसमें गुड़ को हलका उबलने दें, गुड़ को अच्छी तरह से पकने के बाद आप इसमें भूने हुए तिल को डाल कर मिक्स कर दें, अच अबर तो सौंट के लड़ू, सजियों के दौरान बहुत से लोग सौंट के लड़ू को काफी पसंद करते हैं, लेकिन क्या आप ये भी जानते हैं कि इनसे वजन को भी असानी से कम किया जा सकता है, अक्सर लोग ये सोचते हैं कि सौंट के लड़ू हमेशा गर्वती मैलाओं के लिए ही होते हैं, जबकि ऐसा नहीं है, सौंट के लड़ू कोई भी असानी से खा सकता है और इससे वजन कम करने में बहुत मदद मिलती है, सौंट के लड़ू ना सिर्फ आपके वजन को कम करता है, बलकि ये आपके शरीर को सजियों में गर्म करता है, शरीर में होने वा सुष्टी को दूर करने के लिए सौंट के लड़ू असरदार है क्योंकि इसका सेवन करने से आप दिन भर खुद को उस जावान रख सकते हैं तो क्या क्या चाहिए हमें ये बनाने के लिए सौंट पाउडर, गौन, नारियल और घी, आटा, इलाइची और सूखे मेवे अब बनाने का तरीका जान लेते हैं सौंट के लड़ू बनाने के लिए जरूरी है कि आप सबसे पहले आटे और गौन को अच्छी तरह से भून लें जब ये पूरी तरह से भूरे हो जाएं तो इन्हें निकाल लें अब आप इस भूने हुए आटे और गौन में सौंट, बादाम पाउडर, पिसा हुआ नारियल, मेवे और इलाइची डाल दें इन सभी चीजों को एक साथ मिला लें आप इसे तब तर मिलाएं जब तक ये पुरी तरह से मिलना जाएं घी को अलग से गरम करके इस निशन में डाल दें और अच्छी तरह से मिलाएं इसके बाद आप ठंडा होने पर इसके लड़ू बना लें और इसे किसी डिपे में रखतें मेथी स्वास्थे के लड़ू अपके वजन को भी बढ़ने से रोकते हैं मेथी में भारी मात्रा में कार्बोहाइडेट्स, प्रोटीन, सोडियम, कॉलिस्टरोल, विटामिन, ए, कैल्शियम और आइरन माजूद होता है पोशक तत्तों से भरपूर मेथी के लड़ू आपको सर्दी के दारान गरम रखते हैं साथ ही आपके अच्छे स्वास्थे को बढ़ावा देते हैं मेथी का नियमित रूप से सेवन करने पर ब्लड शुगर नियंतर में रहता है जो डायबटीज के रोगों के लिए फायदे मन होता है मेथी के लड़ू महिलाओं को भी गर्भावस्ता के बाद दिये जाते हैं जिससे कि उनमें पोशन की कमी को जल्दी से दूर किया जाए और बच्चे को सही मात्रा में पोशन मिल सके है तो मेथी के लड़ू बनाने के लिए हमें चाहिए मेथी दाना, देसी की, गेहूं का आटा, गॉंथ, दालचिनी, जीरा पाउडर, पिसे हुई सौंट, शक्कर या गुड, दो कब दूर और सौंफ आब इसको बनाने का तरीका जान लेते हैं मेथी दाने को पानी से अच्छी तरह दो कर उसे सुखा लें अच्छी तरह से सूखने के बाद आप मेथी दाने को पीस लें पीसने के लिए आप मिक्से की मदद ले सकते हैं दूसरी जगे दूद को अच्छी तरह उबाल कर ठंडा करने के बाद इसमें गी और मेथी दाने को डाल दें इस मिश्रन को करीब 5-6 घंटे के लिए छोड़ दें इसके बाद आप इसमें बादाम, चायफल, इलाइची और दालचिनी को भी पेसकर डाल सकते हैं दूद को पूरी तरीके से सौक लेने के बाद आप मेथी दाने के इस मिश्रन को गी के साथ भून लें इसके साथ आप गौन को डाल कर धीमी आजबर भून लें आप अपने अनुसारिस में पीसा हुआ सुखा नारेल भी डाल सकते हैं एक दूसरे जगे चाशनी को अच्छी तरह तयार कर लें अब चाशनी और भूनेवे मेथी दाने को एक साथ अच्छी तरह से मिला लें इसके बाद आप अपने हाथों से इसके लड़ू बनाना शुरू कर दें और इससे आप लंबे समय तक इस्तिमाल कर सकते हैं यह लड़ू सिर्फ आपके वजन को कम करने में फायदे मन नहीं होते बलकि यह आपके अन्य स्वास्तिक ले भी काफी अच्छे होते हैं यह सभी लड़ू आपके जोडों में दर्द, सूजन और कई बिमारियों को दूर करने में मददकार होते हैं इसके साथ ही आप इसकी मदद से सद्यों में कुद को कर्म रख सकते हैं तो आई हो फ्रेंड्स आपको यह चानकारी पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे अपडेट्स पाते रहने के लिए स्वस्त रहें, मस्त रहें